सो well well, कल जब से हमें पता चला कि भाई साहब इतने दिन से जो हमारे एमपी बोर्ड में पेपर लीक हो रहे थे उसको लेकर मामा जी ने, मतलब हमारे शिवराज सिंह चौहान जी ने कल बहुत बड़े बड़े यहाँ पे फैसले लिए और कम से कम नौ स्कूलों के जो टीचर शिक्षक हैं उन्हें भाई यहां से बर्खास्त कर दिया इतने घनघोर अपराध के लिए, ठीक है। जिसके बाद में हमें एक भी एक बात तो समझ में आ चुकी कि भाई साहब पेपर लीक को लेकर गवर्नमेंट काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हो चुकी है एंड यहाँ पे तुम्हें कई कई फैसले नए नए देखने को मिल रहे हैं, कभी नोटिस के जरिए तो कभी न्यूज मीडिया नेटवर्क के जरिए तो कभी कहीं और से। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है, क्या सच में अगर इतना बड़ा सब कुछ गवर्नमेंट को पता चल गया है तो क्या वो पूरे पेपर हमारे डबल से लेगी या पूरे पेपर दोबारा से लेगी? क्योंकि यहाँ पे तो भाई साहब पेपर लीक हो चुके हैं और जब भी हमें ऐसा देखा गया कि अगर पेपर लीक होते हैं तो पेपर डबल से लिए जाते हैं। तो क्या होगा हमारे एमपी में इस बार और क्या सच में ऐसा हो सकता है डबल से पेपर लेना पॉसिबल है नहीं है? सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में और भाई साहब वीडियो को अंत तक जरूर देखना एंड अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना ऐसी एमपी बोर्ड से जुड़ी हर एक अपडेट पाने के लिए। तो बढ़ते अपने वीडियो में और जान लेते हैं क्या पेपर दोबारा होना पॉसिबल है या नहीं है। तो देखो, सबसे पहले तो ये पेपर लीक वाला जो मामला है ना, सच्चाई में आज आप कमेंट में बताना, आपको पहले से पता है एक तारीख से जब से हमारे एग्जाम स्टार्ट हुए एक मार्च से, जब से ही एमपी के हर एक पेपर, चाहे बोला गया कि चार मार्च को पेपर लीक हो रहा है, पांच मार्च को हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे हर पेपर यहाँ पे गवर्नमेंट की नजरों में भी पता था गवर्नमेंट को अच्छे से कि पेपर लीक हो रहे हैं और इसको लेकर शिकायत दर्ज कराई जा रही थी। यहां तक कि भाई साहब प्रूफ भी दे दिया गया था मीडिया नेटवर्क के द्वारा, कुछ बच्चों ने तो वहां पे थाने में जाके तक प्रूफ दे के आए थे कि देखो हमको पहले ही पेपर मिल चुका था। उसके बाद भी गवर्नमेंट शांत थी। क्यों शांत थी? क्योंकि भाई साहब उन्हें पता था कि हम डबल तो एग्जाम ले नहीं सकते, तो उन्होंने भाई कुछ किया ही नहीं, एक्शन लिया ही नहीं। ऊपर से मुजोरी अलग कर रहे थे कि भाई पेपर कोई लीक नहीं हुआ, हमने मिलाया था तो वो पेपर में एक दो क्वेश्चन बस मैच हुए जो कि प्रीवियस ईयर के पेपर से मैच हो सकते हैं, ये करके अपना पल्ला झाड़ लिया। लेकिन जब पेपर कुछ ज्यादा ही लीक होने लगे और भाई साहब जब एन एस यू आई छात्र संगठन हो गया, ऑपोजिशन पार्टी वालों ने हंगामा करना शुरू किया, प्रूफ देना शुरू किया, तब जाके इन्होंने भाई साहब भाई साहब छह लोगों की कमेटी बैठाई, ठीक है। चाहते तो ये जब फर्स्ट दिन अगर लीक हुआ था ना, उसी दिन ये लोग अगर ये एक्शन ले लेते तो I think second paper इनका कभी लीक नहीं होता। और इनकी व्यवस्था भाई बोर्ड का कार्यभारी कम से कम कितने सालों संभाल रहे हैं, इन्हें इस चीज का बेसिक नॉलेज तो होना ही चाहिए कि पेपर लीक कहां से होते हैं। इनके अभी के पेपर लीक नहीं हो रहे भाई, कब से इनके पेपर लीक हो रहे हैं। पिछले साल भी हमने देखा था कि पेपर लीक होते हैं, लेकिन एमपी की जो गवर्नमेंट है ना, इन मामलों को ज्यादा ना बदनाम ना होकर के दबा देती है। यही बात अगर बिहार बोर्ड, यूपी बोर्ड या कहीं और होती ना भाई साहब, अगर मान लो यूपी बोर्ड में भी होती ना, बुलडोजर चल जाती। पता है वहां के बच्चे, आज आज मेरे एक नहीं छह चैनल है, वहां पे मैं देखता हूं तो यूपी बोर्ड का भी मेरा जब चैनल में मैं अपडेट डालता हूं तो मैंने एक भी जो है यूपी बोर्ड की पेपर लीक की न्यूज नहीं बनाई, क्योंकि यहाँ पे पेपर लीक हुआ ही नहीं, क्योंकि भाई साहब यहाँ पे है योगी राज, वहां पे बुलडोजर चलता है सीधे। और भाई जितने बच्चे जो चीटिंग करने के उद्देश्य से आए भी थे, लाखों विद्यार्थियों ने परीक्षा छोड़ दी, लेकिन किसी ने भी पेपर लीक करने की हिम्मत यहाँ पे नहीं कर पाई। तो ये होता है स्ट्रिक्ट रूल, ये होता है नियम और ये होता है परीक्षा कराने का तरीका। लेकिन हमारे एमपी बोर्ड में पहले तारीख से पेपर लीक, रात में पेपर लीक, बारह बजे रात को पेपर लीक आउट हो रहे हैं, फिजिक्स का पेपर लीक, हिंदी का पेपर लीक, मतलब तुम गिनती लगा लो, पेपर लीक होने की यहाँ पे कोई कमी नहीं रही। तो यहाँ पे तुम किसकी गलती बोलोगे, पेपर लीक करने वालों की क्या गवर्नमेंट की? क्या वो इतनी सख्ती नहीं बरत सके पेपर में कि पेपर लीक हो रहा है? और भाई जिस पेपर के लिए बच्चे लाखों सॉरी सालों से मेहनत करते हैं, पूरा साल यहाँ पे मेहनत करते हैं वो बच्चे, और वो बच्चे को उसका रिजल्ट मिलने वाला होता है, उस रिजल्ट में जो बच्चा मेहनत करता है ट्रूली तरीके से, उसको उसका परीक्षा परिणाम बेटर ना मिलके ऐसे शख्स का परिणाम बेटर मिल जाता है जिसे जुगाड़ से पास हुआ हो, जो सेटिंग से पास हुआ हो, जिसने पेपर लीक से पढ़ा हो, उन लोगों को इससे भारी नुकसान होता है। तो इसमें किसका नुकसान हुआ? इसमें टोटल मिला के गवर्नमेंट का तो कुछ नहीं हुआ। कल एक बयान दे देगी, हमने छह कमेटी की बैठक की थी, छह कमेटी की बैठक में हमने ये सामने पाया कि पेपर लीक नहीं हुए थे, वो सिर्फ एक महज अफवाह थी और कोई ऐसा ग्रुप नहीं था। और जो ग्रुप की बात कर रहे थे, आज भी वो ग्रुप अगर आप टेलीग्राम में जाके चेक करोगे तो एक्टिव है, और आज भी जो आपका केमिस्ट्री का पेपर होने वाला है वो भी वहां पे डाला गया था। लेकिन इस बार पेपर ऐसे तरीके से डाला गया कि बिल्कुल डिक्टो डिक्टो कॉपी कर लेगा, इसको पेज कॉपी में लिख के यहाँ पे डाला गया था। और ये चीजें एक्टिविटी आज भी हो रही है। तो ये छह कमेटी की बैठक में कब आएगा डिसीजन? डिसीजन अगर आना होता ना तो फर्स्ट दिन फर्स्ट में ही बोल दिया जाता आर्टिकल में कि भाई साहब पेपर तुम्हारे कैंसिल होने वाले हैं, ठीक है। तो मैं तुम्हें बता दूं कि अभी तक जो लग रहा है ये कमेटी की जो बैठक बैठक चल रही है, जिन पे होगा अंडरग्राउंड यहाँ पे फैसला ले लिया जाएगा, क्योंकि पेपर तो पूरे होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एमपी बोर्ड है भाई साहब, गरीबों का बोर्ड, और यहाँ पे तुम्हें पेपर लीक करके सरकार को तो भाई पहले ही पेपर करने में, टीचर ऑर्गेनाइज करने में, ये करने में, सेंटर्स अलॉट करने में इन्हें इतनी दिक्कत जाती है कि इनको पूरे साल लग जाते हैं। तो अभी तुम्हें क्या लग रहा है दो महीने के अंदर इन्हें रिजल्ट देना, क्योंकि दो महीने के अंदर इन्होंने रिजल्ट नहीं दिया तो बाकी जो बोर्ड है इन्हें कच्चा जवाब आएंगे, क्योंकि यहाँ पे भाई प्रेशर होता है ना, ट्वेल्थ के बाद में तुम्हें कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना है, कोई अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है या फिर कोई अदर चीज लेना है, इंटरनेशनल पढ़ाई करना है, नेशनल लेवल में पढ़ाई करना है, कोई गेम खेलना है। तो अगर इनका रिजल्ट सब बोर्डों से लेट आएगा तो भाई बाकी जो बच्चे हैं वो कॉलेजों में जाके भर्ती ले लेंगे, तुम्हारे लिए एमपी बोर्ड के बच्चों के लिए वहां पे सीटें कहाँ रहेगी, है ना। तो इन लोगों के ऊपर प्रेशर इतना है कि डबल पेपर को कंडक्ट कराना है, क्योंकि डबल पेपर में भाई इनके चार महीने जाएंगे लगभग तैयारी से लेके सब कुछ में, तो ऐसा तो होना नहीं है। अगर जो पेपर ज्यादा लीक हुआ है, अगर ऐसा पाया जाता है, then वहां पे जो है गवर्नमेंट डिसीजन लेके आपके पेपर्स फिर से करवा सकती है, सिर्फ वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट का पेपर करवा सकती है। ऑल सब्जेक्ट के पेपर अगर तुम बोलो करवाने की बिल्कुल नहीं हो सकता, ये पॉसिबल होना ही नहीं है। अगर ये गवर्नमेंट करती है तो यहाँ पे सीधा सीधा खिलवाड़ बच्चों के साथ में। अब आगे आपके क्या सोच है नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। और भाई एकदम उबके और फ्रस्ट्रेटेड होके ना ये वीडियो बनाना पड़ रहा है, उसके I am really sorry. But अगर कोई अपडेट इससे रिलेटेड आती है एंड अगर कोई और टॉपिक में वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।